Hello and I welcome you all to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. Now UN ने हाल ही में ये कहा है कि Afghanistan की वॉर अब एंटर कर चुकी है एक डेडलियर और बहुत ही ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव फेज। अब ऐसे टाइम में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभा रहा है B-52 Bomber. इसके बारे में हो सकता है आपने पचासियों बार सुना हो, बहुत आर्टिकल्स पब्लिश होते हैं कि यूएस ने डिप्लॉय कर दिए हैं B-52 बॉम्बर्स, ये बहुत डैमेज कर रहे हैं taliban को। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप देखोगे टाइम्स ऑफ इंडिया का आर्टिकल है, US B-52 bombers hit Taliban position in Afghanistan Sheberghan city. और इस बॉम्बर के एक्शन की वजह से हमने ये देखा है कि अब तक विद इन 24 आवर्स 572 आतंकवादी यहाँ पर मारे गए हैं। यहाँ पे आप देखोगे आर्टिकल है 572 Taliban Terrorists Killed, और ये बात कंफर्म करी है Afghanistan की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने भी। यहाँ पे आप देख पाओगे ट्वीट है by the ministry of defence Afghanistan कि अब लगातार on a daily basis Afghanistan का रक्षा मंत्रालय ये लिखता है कि हमने 3 पाकिस्तानी भी यहाँ पर मारे हैं या फिर ऐसे आतंकवादी मारे हैं जो जुड़े हुए थे पाकिस्तानी आतंकवादी ग्रुप से। तो जैसे जैसे Afghanistan की फोर्सेस अब taliban को पीछे खदेड़ रही है, साथ ही साथ ये यहाँ पर ओपनली मेंशन कर रही है कि पाकिस्तान ने अपनी तरफ से किस हद तक कोशिश करी थी कि Afghanistan में ऑल टुगेदर अशरफ गनी की सरकार खत्म हो जाए और taliban काबुल कब्जा ले, मगर taliban और पाकिस्तानी आतंकवादियों को रोकने में एक क्रिटिकल रोल यहाँ पे निभाया है B-52 Bomber ने। अभी वैसे सारा काम खत्म नहीं हुआ, मगर ऑलरेडी इसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा है। नाउ इस बॉम्बर की हिस्ट्री क्या है ये सब हम यहाँ पर जानेंगे, मगर सबसे पहले यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा एक क्वेश्चन। आपको यहाँ पर यह बताना है कि Afghanistan की सबसे लंबी नदी कौन सी है। ये नदी आजकल न्यूज़ में भी है। ये है यहाँ पे आपके options, Helmand river, Zhob river, Hari river या फिर काश रिवर। कमेंट सेक्शन में करिए आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। Now B-52 Bomber की अगर हम बात करें तो इसने हैवी बॉम्बिंग करी है ऑल ओवर Afghanistan. मगर यहाँ पे आपका क्वेश्चन आएगा कि यूएस यहाँ पर बॉम्बिंग कैसे कर पा रहा है Afghanistan की। कोई भी सेंट्रल एशियन कंट्री ने अभी के लिए यूएसए को कोई मिलिट्री बेस तो दिया नहीं है। ईरान के साथ यूएसए के रिलेशन अभी भी खराब है। पाकिस्तान ने भी अभी के लिए ये कहा है कि कोई मिलिट्री बेस ही प्रोवाइड नहीं करेंगे। तो देखिए यूएस यहाँ पर जो भी अटैक कर रहा है ये कर रहा है कतर से। अब आप पूछोगे यहाँ पे कि कतर से यूएस अटैक कैसे कर रहा है। देखो पाकिस्तान ने ये कहा है कि इनको बेसिस ये प्रोवाइड नहीं करेंगे, हालांकि यूएस ने कभी ऑफिशियली पूछा भी नहीं था पाकिस्तान से कि मिलिट्री बेसिस हमको चाहिए, मगर पाकिस्तान का जो एयर स्पेस है ये यूएसए इस्तेमाल कर सकता है। तो अब ये बात कंफर्म हो चुकी है कि कतर में यूएसए का जो मिलिट्री बेस है यहाँ से उड़ता है B-52 Bomber और उसके बाद पाकिस्तान का एयर स्पेस यूज करके बॉम्बिंग करता है ऑल ओवर Afghanistan. तो देखो यहाँ पे आप कह सकते हैं ये पाकिस्तान की काफ़ी हद तक मजबूरी है। इन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया था यूएसए के साथ 2002 में और उसके अंडर इनको एयर स्पेस यूएसए को देना ही होगा। तो इवन दो पाकिस्तानी गवर्नमेंट taliban का सपोर्ट कर रही है, मजबूरी में इनको यहाँ पर यूएस बॉम्बर्स को एयर स्पेस देना पड़ रहा है। नाउ कतर में यूएस का जो मिलिट्री बेस है इसकी हम बात करें तो ये है अल उदैद एयरबेस। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एयरबेस है यूएस के लिए। माना जाता है यूएस यहाँ पे बहुत सारे B-52 Bomber deploy करता है और यूएस के पास यहाँ पर न्यूक्लियर वेपन्स भी हैं। और देखिए B-52 Bomber के बारे में सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसको बनाया गया था 1950s में। आज के समय हम देखते हैं कि कई एयरक्राफ्ट 25 साल के बाद, 20 साल के बाद हो जाते हैं आउटडेटेड, कंट्रीज उनको चेंज कर देती है, डिस्कार्ड कर देती है। मगर यूएसए की कंपनी बोइंग, इसने बनाया था B-52 Bomber 1950s में और इसकी पहली फ्लाइट हुई थी 1954 में। और ओवर द इयर्स कई यूएसए के जनरल्स कह चुके हैं कि B-52 Bomber almost एक उड़ता हुआ टैंक ही है। इसका ओवरऑल जो फ्रेम है, जो यहाँ पे कंपोनेंट्स यूज किए गए हैं, बहुत स्टर्डी है, बहुत स्ट्रॉन्ग है। हालांकि ओवर द इयर्स यहाँ पे कुछ अपग्रेडेशन की गई है, मगर ओवरऑल जो इसका फ्रेम है ये वैसा ही है जैसा 75 साल पहले था। और यूएस अभी भी कह रहा है कि इस डिज़ाइन को आराम से ये 100 साल तक चला लेंगे। यहाँ पे आप देखोगे आर्टिकल है, B-52 का जो इंजन है, एक बार अगर ये रिप्लेस हो गया, इस पर अभी ये प्रोजेक्ट चल रहा है, 11 बिलियन डॉलर्स का टेंडर निकाला यूएसए ने। एक बार B-52 Bomber का ये इंजन रिप्लेस कर देते हैं तो उसके बाद ये लोग यहाँ पे मान के चल रहे हैं कि 2050 तक भी आराम से ये बॉम्बर ये यूज़ कर पाएंगे। और ये अपने आप में मैं कहूँगा ह्यूज माइलस्टोन होगा। यूएसए के पास आज के समय गिनती के बस 76 ये एयरक्राफ्ट बचे हैं। इनिशियली 1950s में बनाए गए थे 700 के आसपास। ओवर द इयर्स बहुत सारे एयरक्राफ्ट पुराने हो गए, वॉर में उनको डैमेज हुआ, डिस्कार्ड कर दिया गया। मगर जो ये 76 इनके पास बॉम्बर बचे हैं उनको यूएस बहुत ज़्यादा वैल्यू करता है और इनकी अपग्रेडेशन में भी ये बिलियन स्पेंड करेंगे। नाउ यहाँ पे आप पूछोगे वेट, तो यूएस जैसी महाशक्ति 1950s के ज़माने का बॉम्बर यूज़ करेगी? क्योंकि आप अगर सोच कर देखो बॉम्बर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो यूएस के आने वाले कई सालों तक सिर्फ इस पे ही डिपेंड करेगा। तो इसका आंसर है नहीं। यूएस आज के समय एक और बॉम्बर डेवलप कर रहा है, ये है B-21 रेडर। यहाँ पे आप देख पाओगे ये भी अंडर डेवलपमेंट है, बहुत ही फ्यूचरिस्टिक इसका डिज़ाइन है। इसको रेडार में डिटेक्ट कर पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और कल को अगर मान लीजिए बहुत ही बड़े स्केल पर वॉर होती है, यूएस को बॉम्बिंग करनी है रशिया की या फिर who knows even China की, तो उस केस में ये लोग B-21 रेडर का इस्तेमाल करेंगे। मगर अभी के लिए सीरिया में बॉम्बिंग करनी होती है, Afghanistan में बॉम्बिंग करनी है, ऐसे इलाके में बॉम्बिंग करनी है जहां पर रेडार का खतरा नहीं है और जो आपका ओपोनेंट है, जो आपका प्रतिद्वंदी है, उसके पास एक प्रॉपर एयर डिफेंस नहीं है, तो वहां पर यूएस प्रेफर करता है B-52 Bomber को। और आप अगर इसका साइज देखें तो ये एब्सोल्युटली मैमथ है। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है F-16। F-16 के कंपैरिजन में आप अगर देखो तो B-52 Bomber बहुत ज़्यादा बड़ा है। इसका टोटल विंग स्पैन है 56 मीटर का। जो रफाल विमान हमने परचेज किया है उसका विंग स्पैन है टोटल 11 मीटर का। इसका टेक ऑफ वेट 2 लाख केजी से भी ऊपर का है। बहुत सारे बॉम्ब ये कैरी कर सकता है। और देखिए सिंस ये विमान है ही इतना बड़ा, इसको टेक ऑफ अगर करना हो तो आप एयरक्राफ्ट कैरियर से इसको टेक ऑफ नहीं करवा सकते। हाँ, रिफ्यूलिंग आपको अगर चाहिए एक बार ये एयरक्राफ्ट हवा में पहुंच गया, इसको आपको रिफ्यूल करना है तो वहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो एयरक्राफ्ट कैरियर, मगर एयरक्राफ्ट कैरियर से ये टेक ऑफ नहीं कर सकता। ये एक रेंडर्ड इमेज है ये समझाने के लिए कि एक एयरक्राफ्ट कैरियर, इवन यूएस का एयरक्राफ्ट कैरियर इस बॉम्बर को संभाल नहीं पाएगा। तो यूएस की स्ट्रैटेजी देखिए बहुत सिंपल है आज के समय कि लगातार जहां पर भी न्यूज़ आ रही है कि तालिबान की प्रेजेंस बढ़ रही है, यूएसए का ये बॉम्बर वहां पे जाता है और हैवी बॉम्बिंग कर देता है। इससे फ़ायदा ये मिलता है कि तालिबान का जो एडवांस है, तालिबान का जो आक्रमण है, ये यहाँ पर रुक जाता है और अफगान फोर्सेस को एक मौका मिलता है एक सरप्राइज अटैक करने का ऑन तालिबान। हर जगह आप देखोगे स्ट्रैटेजी बहुत ही सिंपल है, पहले यूएसए बॉम्बिंग करता है और उसके बाद अफगान डिफेंस फोर्सेस यहाँ पे आती है और तालिबान को और ज़्यादा ये लोग पीछे खदेड़ देते हैं। अब यहाँ पे आप पूछोगे ठीक है, एक तो ये बॉम्बर हो गया, उसके अलावा एक गनशिप के बारे में भी सुना है, स्पेक्टर गनशिप यहाँ पे यूज कर रहा है यूएस। ये गनशिप क्या है? देखो गनशिप कोई ऐसा नहीं है कोई शिप यहाँ पे यूज होती है, ये भी एक एयरक्राफ्ट है जहां पर एक बहुत ही बड़ी गन लगी है जिसको यूएस कहता है थर्टी एम एम बुश मास्टर्स। यहाँ पे आप देख पाओगे ये गन है। और स्पेक्टर गनशिप भी कोई खास एयरक्राफ्ट नहीं है, ये लॉकहीड मार्टिन का ए सी वन थर्टी है, इसको ट्रांसपोर्ट के लिए भी आप यूज कर सकते हैं। उसके अलावा अगर कम लेवल पे आपको बॉम्बिंग करनी है और लगातार आपको बुलेट्स बरसानी है तो उसके लिए भी आप यूज कर सकते हैं स्पेक्टर को। तो यूएस फोर्सेस यहाँ पर ये भी काफ़ी बार करती है, पता लग गया कि कहीं पे तालिबान के आतंकवादी इकट्ठा है एक जगह पर, तो सीधा यहाँ पे गनशिप आएगी और ऊपर आसमान से लगातार ये बुलेट्स बरसाते हुए जाएगी और तालिबान को काफ़ी डैमेज भी ये कर चुकी है ओवर द ईयर्स। अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे आप पूछोगे कि ये जो स्ट्रैटेजी है यूएस की कि नीचे ग्राउंड पे जो डर्टी वर्क है, जो इन दी एंड यहाँ पे तालिबान के बहुत सारे आतंकवादियों को मारना है, इनको पीछे धकेलना है, ये सब कर रही है अफगानिस्तान की खुद की आर्मी, यूएस बस प्रोवाइड करेगा एयर सपोर्ट। क्या ये इफेक्टिवली काम कर रहा है? तो देखिए हाल ही में रशिया के ऑफिशियल्स ने एडमिट किया है कि तालिबान जिस तरीके से आक्रमण पहले करता था अब नहीं कर पा रहा। इनके अटैक में जो स्टीम है, जो पावर है, ये कम हो रही है धीरे धीरे और बिल्कुल इसमें काफ़ी बड़ा रोल है B-52 Bomber की रिलेंटलेस बॉम्बिंग का। तो वैसे आप अगर देखें तो अभी वॉर खत्म हुई नहीं है, आने वाले दो से लेकर तीन महीने काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे, मगर जिस टाइप की एयर बॉम्बिंग यूएस यहाँ पर कर रहा है, अफगान फोर्सेस जिस ब्रेवरी से यहाँ पर लड़ रही है, पॉसिबिलिटी है कि तालिबान जो अकॉम्प्लिश करना चाहता था ये नहीं कर पाएंगे। नाउ अब वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि सबसे लंबी नदी कौन सी है अफगानिस्तान की। तो सही उत्तर यहाँ पर सी हरी रिवर नहीं है, सही उत्तर यहाँ पे है option A Helmand river. Helmand river यहाँ पे आप देख पाएंगे, ये यहाँ पर है हेलमंद रिवर, और ये न्यूज़ में इसलिए रहती है क्योंकि ईरान से भी रिवर ये गुजरती है और अफगानिस्तान से भी गुजरती है और दोनों देशों के बीच में एक डिस्प्यूट है इस रिवर को लेकर। ईरान आज के समय ये चाहता है कि कैसे भी करके अफगानिस्तान में तालिबान कब्जा ना कर ले, क्योंकि ईरान के लिए भी काफ़ी मुश्किल हो जाएगा तालिबान से बात करना। उसके अलावा जो इनके डिस्प्यूट्स हैं रिगार्डिंग रिवर, इन डिस्प्यूट्स को ईरान रिजॉल्व करवा सकता है अगर अफगानिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहा होगा अशरफ गनी जैसा इंसान। अगर तालिबान कब्जा लेता है पूरे अफगानिस्तान को तो ईरान के लिए भी काफ़ी मुश्किल होगा अपने रिवर डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व करवाना।
और यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे SSC, bank, UPSC, any examination, simply जाओ Unacademy डॉट कॉम पे, चूज करो यहाँ पर अपना एग्जाम। फॉर एग्जाम्पल अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं यहाँ पर नीट के लिए, so click on NEET, get subscription और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं आइकॉनिक और प्लस कोर्स। देखो आइकॉनिक कोर्स बहुत ही स्पेशल इसलिए है क्योंकि यहाँ पे आपको मिलती है one on one live mentorship, live doubt solving sessions, physical notes भी आपको यहाँ पर मिलेंगे। So iconic course is very special. अगर आप आइकॉनिक कोर्स परचेज करना चाहें फॉर 18 मंथ, 24 मंथ्स आप परचेज कर सकते हैं, मगर जो प्राइस यहाँ पर लिखा है never pay this price. Use करो यहाँ पे promo code PD10 and the prices will fall. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.